नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, संतों का संदेश है कि ये सारा संसार का जो रिश्ते हैं वो टेम्परेरी है। और संत तो यहां तक कहते हैं कि संसारिक रिश्ते नाते झूठे हैं, क्योंकि जीवन है, रिश्ते हैं, और जीवन के साथ ये रिश्ते समाप्त हो जाएंगे। लेकिन एक ऐसा रिश्ता जो वास्तव में पवित्र भी है और सच्चा भी है, वो हमारे भीतर में उस परम सत्ता से है, जो हमेशा बना रहेगा, वो कभी समाप्त नहीं होगा। सांसारिक रिश्तों में उठापटक है, उतार चढ़ाव है, कभी बनते और कभी बिगड़ जाते हैं, लेकिन वो रिश्ता स्थिर है, वो हमेशा आपके साथ है। उस परमात्मा को अपने भीतर खोजने की कोशिश करनी चाहिए। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों और मित्रों, साथियों, बात करते हैं 11 अक्टूबर 2022 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। कार्तिक कृष्ण पक्ष की द्वितीया, विक्रम संवत दो हजार उनासी, आश्विन मास की 25 प्रविष्टि, शक संवत उन्नीस सौ चवालीस, आश्विन उन्नीस, तदनुसार मंगलवार 11 अक्टूबर 2022। सूर्यकालीन तिथि द्वितीया है और तिथि का जो समाप्ति काल है वो 12 अक्टूबर रात्रि एक बजकर उनतीस मिनट पर है। सूर्यकालीन योग हर्ष योग है और योग का समाप्ति काल दोपहर तीन बजकर सत्रह मिनट, अगला योग वज्र होगा। सूर्यकालीन करण तैतिल करण है। करण का जो समाप्ति काल है वो दोपहर एक बजकर उनतीस मिनट, अगला करण गर होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र अश्विनी नक्षत्र है। नक्षत्र स्वामी केतु है और नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो शाम चार बजकर सत्रह मिनट, अगला नक्षत्र भरणी होगा और नक्षत्र स्वामी शुक्रदेव है। यानी आज चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण करेंगे। चंद्रदेव मेष राशि में है और मेष राशि के स्वामी मंगलदेव है। आज मंगलवार का दिन है। प्रिय मित्रों, साथियों, ये छोटे छोटे से मेरे उपाय है, छोटे से उपाय है और ये उपाय आपकी जीवन की दशा और दृष्टि बदल देंगे। और ये उपाय आपके सवालों के आधार पर है। जो मित्र मेरे वीडियो को देखकर सवाल करते हैं कि हमको यहाँ ये प्रॉब्लम है, हमको ये प्रॉब्लम है, उनका जवाब मैं gurumantra में देता हूं इन उपायों के माध्यम से। मित्रों, साथियों, यदि घर में कलह रहता है, घर में उठापटक रहती है, घर में समन्वय नहीं है, शांति नहीं है और घर में हमेशा कोई न कोई, कोई न कोई पीड़ा, कष्ट, उठापटक लगा रहता हो, तो ये अद्भुत उपाय है। मंगलवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म से निर्दोष स्नान उपरांत ब्रह्म मुहूर्त में ओम हम हनुमते नमः या ओम हम पवनंदनाय स्वाहा, इस मंत्र का मानस जाप करते हुए पीपल के पेड़ के नीचे शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और दीपक जलाने के बाद अपने हाथ में सात दाने साबुत मसूर लीजिए। ओम हम पवनंदनाय स्वाहा इस मंत्र का जाप करते हुए पीपल की सात परिक्रमा करिए और तत्पश्चात अपने संकल्प के साथ ये मसूर के दाने, साबुत मसूर, लाल मसूर के दाने अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार उतारिए और दीपक में अर्पित कर लीजिए। देखा गया है, पाया गया है और अनुभव में आया है, ऐसा करने से आपकी जीवन की संपूर्ण विघ्न, परेशानियां, कष्ट और बाधाओं से आपको मुक्ति मिलेगी। ये अद्भुत है, करके देखिएगा, अवश्य आपके कष्ट मिटेंगे। कुछ लोगों ने कहा साहब हमारे कारोबार में विघ्न है, हमारे कारोबार में उठापटक है, हमें कारोबार में परेशानियों का सामना करना पड़ता है, हमें अपनी नौकरी में परेशानियों का सामना करना पड़ता है, हमारे कामकाज में बहुत उठापटक है, क्या करें? मंगलवार के दिन बारह के बारह राशि के लोग यानी सभी लोग प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत ब्रह्म मुहूर्त में श्रद्धापूर्वक हनुमान जी का ध्यान करते हुए ओम हम हनुमते नमः या ओम हम पवनंदनाय स्वाहा इस मंत्र का जाप करते हुए हनुमान जी के श्री चरणों में एक सौ आठ मोगरे के सुगंधित पुष्प अर्पित करते हैं और लगातार चालीस मंगलवार करते हैं। हर कष्ट, हर परेशानी, हर तकलीफ से छुटकारा मिल जाएगा। छोटा सा उपाय करके देखिएगा। पूजा के बाद किसी गरीब को भोजन कराना बड़ा शुभ माना गया है, ये जरूर देख लेना। नमन। और बात करते हैं ग्रह योगायोग। प्रातःकालीन लगन कन्या लगन है, लगन में सूर्यदेव, बुधदेव और शुक्रदेव, चंद्रदेव और राहुदेव मेष राशि में, मंगलदेव वृषभ राशि में, बृहस्पति देव मीन राशि में, शनिदेव मकर राशि में और केतुदेव तुला राशि में। यह है ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस का राशिफल लिखा है। मित्रों साथियों, आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। अवधि सैंतालीस मिनट है और ये सैंतालीस मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। मित्रों साथियों, आज का जो चौगड़िया है वो सुबह ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर एक मिनट तक लाभ का चौगड़िया रहेगा, जिसमें आप शुभ कार्य संपन्न कर सकते हैं। और दोपहर बारह बजकर एक मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट तक अमृत का चौघड़िया रहेगा। इस दौरान आप शुभ कार्य संपन्न कर सकते हैं क्योंकि यहाँ आपको ज्यादा टाइम मिलेगा और ये अच्छा चौघड़िया है। और दोपहर तीन बजकर दो मिनट से लेकर शाम चार बजकर उनतीस मिनट तक शुभ का चौघड़िया है।
तो सुबह सुबह आपको लाभ का चौकड़िया मिल गया, दोपहर में आपको अमृत का चौकड़िया मिल गया और दोपहर शाम आते आते आपको शुभ का चौकड़िया, इन तीनों चौकड़िया में आप शुभ कार्य संपन्न कर सकते हैं। और आज का जो राहु काल है वो दोपहर तीन बजे लेकर साढ़े चार बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। ये सलाह मेरी और मर्जी आपकी, मेरा कोई दबाव नहीं। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक रहेगी। आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व गुड़ का सेवन करके यात्रा पे निकलेगी तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करिएगा, मेरी तरफ से कोई बंधन नहीं है। लेकिन जब यात्रा के लिए आप घर से बाहर निकले उस समय सात कदम सबसे पहले उत्तर दिशा की ओर चले। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, यात्रा में कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ग्यारह अक्टूबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। ग्यारह अक्टूबर आपका जन्मदिन, एक और एक को अपन जोड़ेंगे तो दो आएगा। यानी जिन भाई बहनों का जन्म ग्यारह अक्टूबर को हुआ है उनका जो मूलांक है वो दो होगा और उनके जीवन में अंक दो का विशेष प्रभाव रहेगा। मूलांक दो के स्वामी ग्रह देवता चंद्रदेव है और मूलांक दो पर चंद्रदेव का प्रभाव होने की वजह से आप बहुत संवेदनशील है, बहुत सेंसिटिव है। दूसरों के विचारों से और दूसरों की बातों से बहुत जल्दी और बहुत ज्यादा आप प्रभावित होते हैं। आपके लिए भावना सर्वोपरि है। आप सहज व्यक्ति है, आप बहुत जल्दी दूसरों के साथ भावनात्मक रूप से जुड़ जाते हैं। लेकिन एक बात देखी गई है कि आप अपनी श्रम की मेहनत से जीवन में आगे बढ़ते हैं और समाज में अपना नाम कमाते हैं। आपकी जो महत्वपूर्ण ताकत है जीवन की वो है आपका विनम्र स्वभाव, आपका भावुकपना, आपका इंप्रेसिव स्वभाव, आपका मिलनसार और आपका कोऑपरेटिव स्वभाव। ये आपकी ताकत है। आपकी कमजोरी है निर्णय क्षमता, आपकी निर्णय क्षमता कमजोर है। कभी-कभी आप निष्क्रिय हो जाते हैं। कई बार देखा गया कि मानसिक रूप से बहुत जल्दी निराश और असंतुलित भी हो जाते हैं। नकारात्मकता शीघ्र आपको पकड़ लेती है और लीडरशिप की कमी है। इन बातों पर आपको काम करना होगा। यदि ये बातें आपकी ठीक हो जाए तो आपके जीवन में सफलता आपका दामन चूमेगी। ग्यारह अक्टूबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय करें, और अगर आपका जन्मदिन तो, तो खुद इस उपाय को करें। मंगलवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत प्रभु श्री राम के मंदिर में जाइए, जहां माता सीता, भगवान श्री राम और लक्ष्मण जी का श्री विग्रह रहता है वहां पर। और क्या करना है तो हनुमान जी के श्री रूप के जो मस्तक का सिंदूर है वो दाहिने हाथ के अंगूठे से आपको लेना है और सीता माता के चरणों में लगा देना है। तत्पश्चात वहीं बैठकर, वहीं बैठकर एक पाठ संकट मोचन हनुमान अष्टक का कर लेना। और शाम को मतलब 9 बजे के आसपास प्रदोष काल के थोड़ा सा बाद में हनुमान जी की श्री चरणों में मोगरे की माला अर्पित करना आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। ये अद्भुत है। और श्री चरणों में गुलाब का इत्र अर्पित कर दे तो कैरियर, कारोबार, नौकरी संबंधी संपूर्ण परेशानी से छुटकारा मिलेगा। ये उपाय हर मंगलवार को करें और साल भर करें, हर कष्ट हर परेशानी से आपको छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। अब मैं ज्योतिषी सूत्रों की बात करूं, हर रोज एक सूत्र पर चर्चा करता हूं कि कहीं आपको भारतीय सनातन संस्कृति का ये अद्भुत विषय आपकी समझ में आए और आप अपनी जन्म कुंडली में जरूर देखें। चौथा घर वो आपका निजी घर है, आपका निजी प्लेजर है, आपकी अपनी खुशी है, आपकी अपनी प्रॉपर्टी है, आपका भवन है, भूमि है, वाहन है। ये चौथा घर है, इसमें देखा जाता है। और बारहवां घर हानि का है। चौथे घर का मालिक यदि बारहवें घर में बैठ गया और उस पर प्रतिकूल ग्रहों की दृष्टि है तो ये देखा गया है कि व्यक्ति अपना निजी जो मकान है वो खरीदने में परेशानी महसूस करता है, या जमीन जायदाद में पैसे लगाएगा तो उतना लाभ नहीं मिलेगा जितना मिलना चाहिए। लेकिन ध्यान रखिएगा, चौथा घर का मालिक बारहवें घर में बैठा है और बारहवें घर में विदेश है भी देखा जाता है। ऐसा व्यक्ति अपने घर से दूर जहां भाषा, भोजन, संस्कृति बदलती हो, जरूरी नहीं को अपने भारत से बाहर जाए, जहां अपनी भाषा, संस्कृति, खान पान, रीति रिवाज बदलते हो, वहां जाकर भी यदि कुछ काम करे तो और अधिक सफलता मिलेगी। ध्यान रखिएगा। नमो नारायण, नमो नारायण। अब मैं बात करूंगा आपकी राशिफल की। जो राशिफल है वो आपके चंद्र राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए। सबसे पहले मेष राशि, लगन भाव में आज चंद्रदेव का संचरण है। लगन भाव में चंद्रदेव केतु और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं, समय उत्तम है। नक्षत्र करना इस बात का संकेत है कि लाभ मिलेगा, सफलता मिलेगी, काम बनेंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, परेशानी और झंझटों से छुटकारा मिलेगा, स्वास्थ्य में सुधार होगा, चित्त बड़ा संतुलित रहेगा, कार्य व्यवसाय में उन्नति के योग, आत्मविश्वास और पराक्रम में वृद्धि, आर्थिक लाभ के साथ साथ अधिकारों में वृद्धि होगी। आप युवा है तो रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे, कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, स्वास्थ्य और पराक्रम बढ़ेगा, नई नई चीजें सीखने का मौका मिलेगा, शत्रु आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, स्वजनों का सहयोग मिलेगा और विद्यार्थियों को एजुकेशन के क्षेत्र में लाभ मिलेगा। क्या करें?
परीक्षा और प्रतियोगिता के लिए मनोबल को मजबूत रखना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, आज साझेदारी के कार्य में मनमुटाव ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में 80% लाभ का संकेत दे रहे हैं। मेष राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक हनुमान जी का पूजन करिए, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करिए और शुद्ध आसन पे बैठी शुद्ध देसी घी का दीपल जलाई और एक पाठ, दो पाठ, तीन पाठ जो आपकी सदा है बजरंग बाण का करिएगा, कष्ट मिटेंगे। नमन बात करते हैं वृषभ राशि, बारहवें भाव में चंद्रमा और बारहवें भाव में चंद्रमा केतु देव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण करना, सितारों की चाल परेशानी, कष्ट और प्रतिकूलता का संकेत दे। अपने मन पर पिछले घटनाक्रम का प्रभाव रहेगा, जो पिछले दिनों में कुछ किया है वो आज परेशानी का संकेत दे रही है। व्यथित रहेंगे, बेचैनी रहेगी, भय बना रहेगा और इस बेचैनी भय के कारण कार्य बाधा उत्पन्न होगी। आपका मन काम काज मिलेगा और हानि की प्रबल संभावना, तो उस भय भ्रम को काबू में करने की कोशिश करें। स्वास्थ्य आज प्रतिकूलता का संकेत दे रहा है और विशेष रूप से हृदय के संबंधी कोई बीमारी हो तुरंत डॉक्टर का सहारा लेना बहुत जरूरी, चिकित्सा करते नजर आ रहा है। ऋण का लेन देन न करें और उत्तेजना और बेचैनी पर काबू करने का प्रयास करें। नियम और कानून संबंधी मामलों में लापरवाही नहीं करें। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत रही कि आज मोटा पूंजी निवेश आपको नुकसान देगा, बचना चाहिए। विद्यार्थी युवाओं के लिए नक्षत्र गणना सावधानी का संकेत दे रही। क्या करें, क्योंकि मुसीबत में कौन काम आता, आपके भाई बंधु काम। तो आज भाई बंधुओं से मेलजोल बढ़ाई। क्या ना करें, गैर कानूनी कार्य ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग नीला, भाग्य केवल आपके पक्ष में तीस परसेंट ही लाभ का संकेत दे रहे। वृषभ राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक भगवान शिव का पूजन करिए। सुदासन पे बैठी शिव चालीसा के पांच या तीन पाठ जरूर करें। नमनन बात करते हैं मिथुन राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रमा और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा केतु देव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण कराएं। समय शुभ और अनुकूल है। कार्य क्षेत्र में जिम्मेदारियां बढ़ेगी और ये जिम्मेदारियां पूरी होगी और जिम्मेदारियों के पूरी होने से धन लाभ बढ़ेगा। कार्य संपन्न के साथ साथ धनकोष में वृद्धि तो है ही, जीवन साथी का सहयोग सुखद रहेगा और किसी मांगलिक कार्य में शामिल होने का मौका मिलेगा। घर परिवार का पूर्ण सहयोग और वर्चस्व में वृद्धि होगी। समय शुभ साबित होगा। नए पुराने मित्रों से मिलन का शुभ अवसर मिलेगा। अधिकारी वर्ग से तालमेल अच्छा रहेगा और नौकरी में उन्नति और धन लाभ के साथ साथ कार्यस्थल पर आपका वर्चस्व भी रहेगा। युवा और विद्यार्थियों के लिए लाभ और शुभता का संकेत नजर आ रहा है। क्या करें, प्रियजनों से मधुर व्यवहार करें। क्या ना करें, कार्य सिद्धि के लिए शंका ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मिथुन राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक गणपति का पूजन करें। सुदासन पे बैठी भाव के साथ गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ सुने या फिर करें, कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, दसम भाव में चंद्रमा और दसम भाव में चंद्रमा केतु देव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण करा। समय उत्तम है, कार्यशैली में सुधार होगा, नवीन व्यापारिक योजना बनेगी, लाभ मार्ग प्रशस्त होगा, भौतिक सुख साधन बढ़ेंगे, सोचे समझेंगे सभी कार्य पूर्ण होंगे और विशेष उपलब्धियों की प्राप्ति होगी। आज यदि आपने अपनी माता की आज्ञा का पालन किया तो सफलता में चार चांद लगेगा। आप युवा हैं, साहस और मनोबल बढ़ेगा, माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा, ईमानदारी से काम करिए, ननियाल पक्ष से सुख मिलेगा और नौकरी और व्यवसाय और एजुकेशन के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें, उन्नति के जो अवसर है वो माता पिता की बातों के साथ या माता पिता के साथ बैठने से और अधिक सफलता मिले। मतलब आज रास्ता उधर से लाभ का निकल रहा है, इसलिए ज्यादा समय माता पिता के चरणों में बैठने की कोशिश करिएगा। क्या ना करें, मन में अस्थिरता और असंतोष ना पाले। शुभ अंक चार, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत कर्क राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक भगवान शिव का पूजन करने के बाद सात पाठ शिव महिमन स्तोत्र के सुने या फिर करें। नमन बात करते हैं सिंह राशि, नवम भाव में चंद्रमा और नवम भाव में चंद्रमा केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण कराए। नक्षत्र करना इस बात का संकेत दे रही कि कामकाज, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार, हर जगह आज आपकी पूछ होगी, आपकी आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, आपके काम बनेंगे, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा और आपके बौद्धिक चिंतन का लाभ मिलेगा। आज कार्य विशेष को करने का जो प्रयास है वो सार्थक होगा। प्रतिष्ठित लोगों से सहयोग मिलेगा, संबंध बनेंगे और संपर्क सूत्रों में बढ़ोतरी होगी। सामाजिक कार्य को करें, मान सम्मान अच्छा रहेगा। हाँ, लेकिन एक बहुत जरूरी बात है, अहंकार पर काबू रखें, अत्यधिक आत्मविश्वास पर काबू रखें और संतों के सानिध्य में रहने का प्रयास करिएगा, अन्यथा थोड़ा बहुत कष्ट भी नजर आ रहा है। आप युवा हैं, टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, ट्रांसपोर्ट के क्षेत्र में, टूरिज्म के क्षेत्र में, लॉ के क्षेत्र में आज विशेष उपलब्धियों का संकेत नजर आ रहा है और विद्यार्थियों के लिए भी आज उच्च शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें, पारिवारिक जीवन को अनुकूल बनाएं। क्या ना करें, अनावश्यक रूप से बिना सोचे समझे किसी की मध्यस्थता ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपकी पक्ष में। पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत रहे सिंह राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करना बड़ा शुभ रहेगा। और बात करते हैं कन्या राशि, अष्टम भाव में चंद्रमा और अष्टम भाव में चंद्रमा केतु और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। नक्षत्र करना आज परेशानी का संकेत दे रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि दुस्वभाव नुकसान देगा। मुंह में राम बगल में छुरी, आपको मुसीबत में डाल। बिना सोचे समझे किसी भी पक्ष के साथ खड़ा होना आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। और बोल अमोलक बोल, हिये में तोल, पीछे बोल, ये नीति अपनानी पड़ेगी क्योंकि सितारों की चाल प्रतिकूल है। फिजूल के तर्क और वितर्क से नहीं बचे तो मुसीबत खड़ी हो जाए। अपने कार्य में गोपनीयता बनाए रखना बहुत जरूरी है। दूसरों पर अत्यधिक भरोसा नुकसानदायक रहेगा। आज धनहानि है और मन में उदासी और निराशा के भाव भी पैदा हो सकते हैं। सावधानी अपेक्षित है, डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। आप युवा हैं, गोचर अवरोधों का संकेत दे रहा है। अपनी योजना और कार्य के प्रति गोपनीय बनाए रखें।
और अनैतिकता का दामन नुकसान देगा भाई। अनैतिकता से दूर नहीं रहे तो मोटी समस्या का संकेत नजर आ रहा है। तो युवा और विद्यार्थियों को आज अनैतिक कार्यों से बचना चाहिए। क्या करें, थोड़ा सा परिवार को समझने की कोशिश करिएगा। आज क्या ना करें, बहुत जरूरी है लंबी यात्रा स्वयं वाहन चला करना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पक्ष में केवल 35% ही लाभ का संकेत दे रहे हैं। कन्या राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक गणपति का पूजन करिए, शुद्ध आसन पर बैठी गणेश चालीसा के तीन या पांच पाठ जरूर करें। नमन। और बात करते हैं तुला राशि, सप्तम भाव में चंद्रमा और सप्तम भाव में चंद्रमा केतुदेव और भरणीदेव के नक्षत्र, केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना शुभता, लाभ और सफलता का संकेत दे रही। कार्यस्थल पर वर्चस्व रहेगा। कामकाज, नौकरी, व्यवसाय में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही कि आप नौकरी में तो प्रमोशन हो सकता है और आप बेरोजगार तो रोजगार मिलेगा और आपका इंक्रीमेंट भी हो सकता है। धन संबंधी मामले सुलझेंगे। माता पिता और प्रियजनों के सहयोग से प्रसन्नता होगी और चल और अचल संपत्ति की प्राप्ति का योग है। विद्यार्थियों और युवाओं को अपनी उम्मीदों से अच्छा लाभ मिलने का संकेत नजर आ रहा है। किसी वरिष्ठ व्यक्ति के सहयोग से युवाओं को अच्छी सफलता मिलेगी। क्या करें, स्थान परिवर्तन के लिए संतुलन बहुत जरूरी है। क्या ना करें, किसी से भी व्यर्थ के विवाद ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। तुला राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्मियों स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक मां भगवती का पूजन करिए और अरगला स्त्रोत के साथ पाठ सुने आप करें, कष्ट मिटेंगे। नमन। बात करते हैं वृश्चिक राशि, छठे भाव में चंद्रमा और छठे भाव में चंद्रमा केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। सितारों की चाल अनुकूलता और सफलता और लाभ का संकेत दे रही है। सभी कार्य बनेंगे, परेशानी से मुक्ति मिलेगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, विवादित मुद्दों से राहत मिलेगी, मन में सुख शांति बने रहेगी, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, सामाजिक वर्चस्व और पराक्रम बढ़ेगा और वरिष्ठ लोगों की मित्रता लाभप्रद रहेगी। आप युवा हैं, आप विद्यार्थी हैं, नौकरी में उन्नति के अच्छे योग है। देश विदेश से कामकाज, नौकरी, एजुकेशन के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। आज का गोचर लाभ और सफलता के अच्छे अवसर दे रहा है। क्या करें, रुके हुए और अधूरे कार्य को पूर्ण करने का प्रयास करें। क्या ना करें, धोखा नहीं करें किसी के साथ। तो शुभ अंक एक है, शुभ रंग पीला है। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। वृश्चिक राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक हनुमान जी का पूजन करिए, शुद्ध आसन पर बैठी सात पाठ, पांच पाठ या तीन पाठ हनुमान चालीसा का जरूर करें। नमन। और बात करते हैं धनुराशि, पंचम भाव में चंद्रमा और पंचम भाव में चंद्रमा केतुदेव शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय इस बात का संकेत दे रहा है कि धीरे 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 बिना धीरे सब कुछ हो, माली सींचे केवड़ा ऋतु आए, यानी धैर्य और संयम से कैसा भी बड़ा काम होगा सफलता आपको मिल जाएगी। बस समझ बूझ कर कार्य करें, परिवार में एकता बनाए रखें, कार्य क्षेत्र में सुधार करने का प्रयास करें और आय और व्यय को बराबर लेके चलें। विद्यार्थियों को शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी। तो युवाओं और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। यदि वो कामकाज करते हैं, व्यवसाय करते हैं तो विस्तार होगा, नौकरी में अच्छे अवसर मिलेंगे, सामाजिक सुयश बढ़ेगा, कोई विशेष कार्य करने का मौका भी मिलेगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। बस बुजुर्गों की सलाह को ध्यान में रखें, उन्हें उन्हें इग्नोर नहीं करें। क्या करें? आवश्यकता है अपनों के विचारों पर ध्यान देने की। क्या ना करें? भावुकता को बढ़ावा ना दें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत धनराशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म जो स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करिएगा और वहीं बैठकर श्रद्धा अनुसार नारायण कवच का पाठ सुने या फिर खुद करें। नमन बात करते हैं मकर राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रमा और चतुर्थ भाव में चंद्रमा केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचर कर सितारों की चाल प्रतिकूलता और परेशानी का संकेत दे रही भाई। व्यवसाय नौकरी के क्षेत्र में विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी। आवश्यकता है आज धैर्य की, संयम की, अपनों को साथ रखने की, पारिवारिक वातावरण को कंट्रोल करने की और परिवार में कलह नहीं हो, आज विशेष सावधानी बरतनी करनी पड़ेगी, क्योंकि आज पारिवारिक सदस्य साथ खड़े नहीं रहेंगे तो इच्छित कार्य नहीं बनेंगे, मन व्यथित रहेगा। इसलिए पारिवारिक सामंजस्य बनाना बहुत जरूरी और बड़ा मुश्किल है, आपको अपना प्रयास करना होगा। भूमि और वाहन के कार्य में पूंजी निवेश हानिकारक रहेगा। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज अनुकूलता का संकेत नजर नहीं आ रहा। बेवजह विवाद से दूर रहें और कानून का पालन करें। क्या करें? सचेत रहें नियमों के प्रति, विचारों के प्रति, संबंधों के प्रति। कष्ट है नहीं तो क्या ना करें? धन आदि का उधार ना दे। शुभ अंक पांच, शुभ रंग ग्रे, भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत रहे मकर राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक दशरथ का शनि स्त्रोत के साथ पाठ करिएगा, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिल जाएगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए तीसरे भाव में चंद्रमा और तीसरे भाव में चंद्रमा शुक्रदेव और केतुदेव के नक्षत्रों में संचरण करना समय शुभ है। शास्त्र और पराक्रम बढ़ेगा, भाई बंधुओं से मेलजोल और सहयोग बढ़ेगा, छोटी मोटी कारोबारी यात्राएं लाभदायक रहेगी, धर्म में रुचि बढ़ेगी और विभिन्न क्षेत्रों में लाभ के अच्छे अवसर और सफलता मिलेगी। देश विदेश से कारोबारी संबंध लाभदायक रहेंगे। किए गए परिश्रम का सुफल सामने आएगा। मित्रों और स्वजनों के संबंध मधुर रहेंगे। सूझबूझ और परिश्रम से जो कार्य आप कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी और धन लाभ भी होगा। युवा और विद्यार्थियों के कैरियर, एजुकेशन, कामकाज, नौकरी में अच्छे अवसर मिलेंगे। क्या करें? साथियों के साथ व्यवहार में थोड़ी सी मधुरता लाएं। क्या ना करें? किसी से झूठा वादा ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत रहे। कुंभ राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत श्रद्धा अनुसार शनिदेव का पूजन करिए। शनि चालीसा के पांच पाठ जरूर करें। नमनन बात करते हैं मीन राशि, दूसरे भाव में चंद्रमा, दूसरे भाव में चंद्रमा शुक्रदेव और केतुदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। नक्षत्र करना इस बात का संकेत है कि धन मिलेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, सामाजिक वर्चस्व रहेगा, सामाजिक सरोकार और सामाजिक सेवाओं का अवसर मिलेगा और परिवार आपके साथ खड़ा रहेगा। बस थोड़ा सा सोच विचार कर काम करें और कार्य के प्रति सजग और सतर्क जरूर रहना चाहिए।
क्योंकि आज मन की स्थिति आपकी बड़ी संतुलित है, लेकिन फिर भी थोड़ा सजग होकर काम करेंगे और अधिक सफलता मिलेगी। और मन स्थिर होने की वजह से घरेलू समस्याओं का समाधान बड़े आराम से होगा। स्वभाव सोसाइटी में जाने मौके का जहां आप अपनी बात भी रखेंगे। युवा और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। प्रतियोगी परीक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। आप अभिनय के क्षेत्र में हैं, आप पत्रकारिता के क्षेत्र में, संचार के क्षेत्र में, तकनीकी शिक्षा के क्षेत्र में, कंप्यूटर के क्षेत्र में, साइंस में, माइनिंग में, उन युवाओं और विद्यार्थियों को अच्छे अवसर मिले। क्या करें? सफलता के लिए समझौतावादी नीति अपनाना बहुत जरूरी है। क्या ना करें? संतान पक्ष के प्रति लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करें। शुद्ध आसन पर बैठे, शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए, नारायण कवच के तीन पाठ जरूर सुने या फिर करें। हर कष्ट हर परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आंकलन मेरा था। फिर दर्शकों और मित्रों साथियों, न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, हमेशा निवेदन रहता है कि सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आपके पास रहेगा। ये अद्भुत है जो मेरे अनुभव के आधार पर मैंने आपके सामने अपने विचार रखे। मैंने कोशिश पूरी की कि मैं वो रखूं जो मेरा अनुभव। अब मैं आपके उपायों पे आ रहा हूं। बहुत सुंदर उपाय बता रहा हूं कि बहुत से लोग कहते हैं साहब परिवार में बार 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 दुर्घटनाएं हो रही है, बड़ी मुश्किल से ईश्वर की दया से बच जाते, बाकी हमेशा कोई ना कोई कोई ना कोई दुर्घटना या मान सम्मान को भी ठेस लगती है। बेकार के जिनका हमारा कोई दोष नहीं तब भी आरोप लग जाता है। क्या करें, कैसे छुटकारा पाए, गलती किसी और की और सजा हमको मिलती। क्या करना है? घर की दक्षिण दिशा में मिट्टी के दीपक को लाल रंग से रंग दीजिए, मूंगफली का तेल और कलावे की बाती चौमों का दीपक लगातार आप चालीस दिन जल, जला दीजिए। ध्यान रखिएगा, दीपक जब रखें तो उसके नीचे या तो अक्षत रखें या गेहूं जरूर, सीधा दीपक भूमि पर नहीं होना चाहिए। इस बात का लगातार ये खाली दीपक जलाइएगा, सब परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। नमन में बात करते हैं नमस्कार। जैसे मैंने आपको कहा नहीं मूंगफली का तेल, ये दीपक बड़ा अद्भुत। ऐसे ही ऐसे ही आप चाहते कि आपका रक्तचाप कंट्रोल में रहे, हड्डियां मजबूत रहे और शरीर में एनर्जी रहे, तो हर रोज एक मुट्ठी मूंगफली का सेवन जरूर करें। एक मुट्ठी किसी न किसी रूप में मूंगफली का सेवन करके देखिएगा, हड्डियां मजबूत होगी, रक्तचाप आपका बैलेंस रहेगा और एनर्जी लेवल भी बना रहेगा। ना बनाए। प्रिय दर्शकों मित्रों साथियों, अनुभव आपके सामने रखा है, लादने का स्वभाव नहीं है। हाँ, मनुष्य हूं, काम करते समय कहीं भी भूल से भी भूल हो गई तो विनम्र भाव से दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूं। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।